तो दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हो सलमान कान हमेशा ही अपने मचेवेटिट फिल्मों, डायलोक्स, कमेटमेंट्स के साथ साथ दोस्ती और दिल्दारी के लिए भी जाने जाते हैं जिसकी वज़े से आज वो बॉलिवूड के ही नहीं बलकि पूरी इंडिया के वन ओप दी बिगेस्ट और सबसे फिएट मेगा स्टार्स की गिंती में नमबर वन पर आते हैं और हर जगा बॉलिवूड होचा टॉलिवूड फर्क नहीं परता क्योंकि बड़े से बड़ा डायक्टर आज उनके साथ काम करना चाता है और इस बार ये कुछ बहुती अलग और एक्साइटिंग करने जा रहे हैं अपनी अपकमिंग फिल्म के साथ और अगर सब कुछ फाइनलाइज हो कि ये प्रोजेक्ट पूरा होता है तो ये फैंस के लिए बहुती यादगार रहने वाला है और साथी सल्मान खान के नाम फिर एक बार हिस्टरी क्रेट करने वाला है जी हाँ दोस्तों तो क्या कुछ खबरे निकल कर आ रहे हैं सल्मान खान के अपकमिंग फिल्म लेकर बात करेंगे इस बारे में तो पूरा वीडियो आइन तक देखना आपको बहुत कुछ जानने को मिलने वाला है तो हेलो दोस्तों माई टोक्स को कर फ्रेस एपिसोड में आपका स्वागत है तो दोस्तों सल्मान खान ने हाली में अपने इंट्रिव्यू के दौरन बताया है कि वो अपने अगली फिल्म करण जोहर के साथ कर रहे हैं और जैसा कि करण जोहर बॉलिवूट के उन डिरेक्टरों में से हैं जिन्होंने बॉलिवूट को एक से बढ़कर एक फिल्में दी हैं और ये इस बार सल्मान खान के साथ फिल्म लेकर आ रहे हैं और according to media reports फिल्म एक्शन से भरपूर होने वाली है और करण जो और इस प्रोजक्ट पर काफी सालों से काम कर रहे थे और सल्मान खान को भी ये प्रोजक्ट काफी पसंद आया है जिया दोस्तों ये एक पैन इडिया की बड़ी एक्शन फिल्म होने वाली है और जिस तरह से इंडियन सिनेमा में टीवी से लेकर फिल्मों तक सल्मान खान का क्रेज है और इस फैन फॉलोविंग का फाइदा उठाते वे डायेक्टर करण जोहर सल्मान खान को लेकर एक बड़ी फिल्म लेकर आते हैं तो इसमें कोई शक्की बात नहीं है कि वो फिल्म सल्मान खान की सुल्तान, बजरंगी भायजान और बाहू बली केजिफ जैसी बड़ी फिल्मों से भी बड़ा रिकॉर्ड बना सकती है और एक बहुत बड़ी हिस्टे केरेट कर सकती है बाकि दोस्तों आपको क्या लगता है सल्मान खान और करन जोर की जोड़ी क्या कुछ कमाल कर सकती है कमेंट करके जरू बताएं साथी वीडियो चलेगे उते वीडियो को लाइक करें और मुवी से लेटेट ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें